जब कोई व्यक्ति या कोई मनुस्य जब बुद्ध बनने की ओर अग्रसर होता है तो उसको चार अवस्थाओं से बुजरना पड़ता है इन चार अवस्थाओं में जो पहली अवस्था है उसको बोलते हैं सोतापन सोतापन अरत बनने की या बुद्ध बनने की या बोदिसत बनने की आवस्था का पहला लेवल या पहला चरने जहां वो अपने आपको चेक कर सकता है या कोई उससे उची अवस्था का व्यक्ती देख कर बता सकता है कि अब ये सोता पन होने जा रहा है या नहीं सोता पन का मतलब है सोत से समपन यहाँ जो सोत है सोत पाली में कान को भी बोलते हैं और सोत माने जो पानी का सोत निकलता है जिसको सोता बोलते हैं कहीं से पानी रिस्ता है उसे भी बोलते हैं तो इसके दो मतलब हैं दोनों मतलब लगवग एक से हैं पहला मतलब तो यह है कोई सुनने में पढ़ गया यानि किसी ने धम को सुना और वो उसमें आगे बढ़ना शुरू हो गया पढ़ गया दूसरा इसका मतलब है कि सोता का मतलब धार में पढ़ गया पानी के रास्ते पढ़ गया धम के रास्ते पढ़ गया और उससे संपन हो ग तीन चीज़ें अगर वो complete कर लेती है तीन बातें अगर वो पूरा कर लेती है या कर लेता है तो हम कह सकते हैं या कोई उससे उंची अवस्था का कह सकता है या वो खुद भी जान लेगा कि अब वो पहली अवस्था यानि सोतापन जिसका नाम दिया है उसमें वो आ गया पहल सतकाय वर्ड बुद्ध ने, क्योंकि भगवान बुद्ध के समय में, जब उनको शरीर के वारे में और अपने वारे में, जब ज्ञान प्राप्थ हो रहा था और वो ज्ञान को ले रहे थे, सीख रहे थे तो बहुत सारे चीजों के नाम उन्होंने खुद भी बनाए हैं क्योंकि उससे पहले ये जो knowledge थी ये जो information थी ये किसी के पास थी नहीं इसलिए इसके जो बहुत सारे पड़ाव आए बहुत सारे जो बीच बीच में बीच पीच में जो break आए या विपस्टना करने वाले लोग है जो धम सीखने वाले लोग है उनका मतलब अलग है और आम आदमी का अलग है आम आदमी के हिसाफ़ से तो वो ये है कि काया सामने दिखाए दी काया का मतलब शरीर है बाड़ी है मनुस्ते की बाड़ी दिखाए दी और जो सरीर में मन है, इसको आप अच्छी तरह से देखें कि ये काम कैसे कर रहा है। ये आपको समझ में आ गया क्योंकि जैसा आपने इसको input दिया, वैसा ये आपको output देगा। अगर आपने गरम पानी पिया तो आप देखेंगे कि आपका सरीर गरम हुआ। आपने ठंडा पानी पिया तो आपको दिखाई देगा कि महसुस होगा कि आपका सरीर ठंडा हुआ। आपके मन में अगर किसी के पिरती गरत विचार आया, तो आप देखेंगे कि आपके सरीर ने क्या react किया। आपके मन में अगर किसी के प्रती अच्छा बात आई तो आप देखेंगे कि आपके सरीर ने कैसा काम किया या सरीर पे कोई पढ़ने वाला प्रभाव मन पे कैसे बदलता है इसके बहुत सारे स्टेजिस हैं जो इनको सत्य रूप से देख लेता है उसको सत्य काय द्रश्टी बोलते हैं यह सत्य काय द्रश्टी बोलते हैं तो जो इसको देखना सीख लेता है विपस्टना में यह सिखाय जाता है जब हम विपस्टना के एपिसोड बनाएंगे तो आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताने की कोशिश करेंगे तो पहला लेविल यह है सोतापन का पहला लेविल दूसरा है वीचिकिच्छा या वीचिकित्सा पाली में हम कहेंगे इसको तो यह है वीचिकिच्छा या अगर इसको संस्कृत में कहेंगे जो बाद में बनी भासा है तो यह है वीचिकित्सा वीचिकित्सा या वीचिकित्सा का मतलब होता है संदे होना यानि कोई अगर संदे से परे हो जाए संदे क्या डाउट क्या है डाउट और संदे यह है कि जिस मार्क पे वो चल रहा है जो रास्ता उसे सिखाया जा रहा है या जो रास्ता पहले से पर्मारेंट सुखी हो गे, ये रास्ता संदेशों से भरा हुआ नहीं है, अब मैं इसको संदेशों को सारी संदे जितने भी हैं, डाउटस हैं, किलियर हो गए हैं, दूर हो गए हैं, अगर ये बात वो पक्की तरह से समझ लेता है और जान लेता है, अच्छी तरह से, खोज संदे नहीं रहते था, तो यह दूसा लक्षन है, और तीसा लक्षन है, कि अगर वो बुद्ध धम और संग की सरण को सुदिकार कर लेता है तो, और सील समादी से युक्त हो जाता है, यानि बुद्ध की, बुद्ध का मतलब है बोधी सत्व यानि की बोधी की जो सरन है बोधी की जो बात है जो सरन है जो उसे खा रहे हैं वो और जो प्राकर्टिक नियम है धम है वो और जो ऐसे लोगों का समू है वो उनमें अगर वो यकीन रखता है उनको मानता है विस्वास करता है और सील और समाधी में यानि कि जो सील जितने भी बताएं हैं बुद्धने और जो बाद में लिखे भी गए हैं उनमें सील का मतलब सही काम करने का नियम वो अगर और समाधी जो सही तरीके से सरी को देखने की ध्यान करने की विधी है अगर वो उसमें पारंगत होना सुरू हो जाता है ऐसे तीन गुण अगर जिसमें आ जाते हैं तो उसको कहते हैं कि ये व्यक्ति अब सोतापन हो गया सोतापन जो व्यक्ति हो जाता है यवस्ता है, दूसरी यवस्ता आपको दूसरी वीडियो में मिलेगी, धन्यवाद